बहुत ही सिंपल और इजी तरीका आपकी पनीर बहुत ही परफेक्ट और टेस्टी बनके तैयार होगी। जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल Anshuman ki rasoi में स्वागत है। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो आज हम बनाए हैं पनीर की सब्ज़ी। गांव में हम लोग कैसे बनाते हैं ये हम आपको दिखाते हैं, और बिना मेवा और बिना मलाई बिना खोया के। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो एक के जी पनीर में हम पाँच से छः बड़े प्याज लिए हैं और उसमें लहसुन है, अदरक है। लहसुन की मात्रा दो पूती में हम उसके छिलके उतार करके रख लिए हैं। चार पाँच हरी मिर्च है, एक चम्मच ज़ीरा है, काली मिर्च है, लौंग इलायची, जितने भी गरम मसाले होते हैं सबको थोड़ा थोड़ा लिए हैं। और इसमें हम देखिए हरी धनिया और प्याज इन सबको पीस करके इसकी ग्रेवी बना लिए हैं। और पाँच छः टमाटर है उसे भी हम छोटा छोटा काट के पीस लिए हैं। तो ग्रेवी बनाने से क्या होता है कि हमारी पनीर बहुत ही अच्छी बनती है और बिल्कुल मतलब गाढ़ी बनती है। तो अब पनीर को हम अच्छे से धो लिए हैं और धो करके इसे हम थाली में थोड़ा सा तिरछा करके रख दिए थे ताकि इसका पानी निकल जाए, या अगर आप फ्रिज से निकालते हैं तो थोड़ा नॉर्मल होने के लिए आप कुछ मिनट पहले आप इसे बाहर रख दें। और पनीर के छोटे-छोटे पीसेज में हम कट कर लेंगे, बहुत बड़े पीस इसके नहीं कट करना है। तो ये दस से बारह लोगों के लिए हम बना रहे हैं। तो बस इसी तरीके से आप पनीर को चाकू से छोटा-छोटा कट कर लें। अगर और बड़ी पीस आपको पसंद है तो और बड़ी कर लें, पर हम लोग इतना ही बड़ी पीसेस डालते हैं पनीर के। तो इस तरीके से हम पनीर को काट के रख लिए हैं। और इसके बाद हम दो के जी मटर है उसके भी छिलके उतार करके रख लिए हैं। और अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो गई है। तो आप क्या करें कि पनीर को थोड़ा सा आपको तेल में एक मिनट के लिए आपको भून लेना है, मतलब इस पर कवर ना बने और बिल्कुल आपको ब्राउन भी नहीं करना है, बस थोड़ा सा आपको सेक लेना है, हमें बहुत ज़्यादा नहीं आपको चलाना है ताकि पनीर बाद में फूटे ना। और बहुत ज़्यादा अगर आप तेल में इसको तल देंगे तो आपकी पनीर स्पंजी नहीं रहेगी, वो सख्त हो जाएगी। इसलिए बस आपको एक मिनट के लिए जब खूब तेल गर्म हो जाए तो तेल में आप डाल करके इसे बाहर निकाल लें। तो इससे हमारी पनीर फूटती नहीं है। तो ये देखिए इसे हम अब बाहर निकाल लिए हैं। इस तरीके से आप पूरे पनीर को हल्का सा तेल में एक मिनट के लिए सेक के आप बाहर निकाल लें। इससे पनीर आपकी फूटेगी नहीं। और देखिए इस पर बिल्कुल भी कवर नहीं बना है, ना तो ये गोल्डन हुआ, बस सिर्फ थोड़ा सा इसको हम तेल में तल दिए हैं एक मिनट के लिए।
और अब इसमें हम इस तरीके से सारे पनीर को हम तल के निकाल लिए हैं और थोड़े से तेल की मात्रा और बढ़ा दिए हैं और उसमें हम पंचफोड़न डाल दिए हैं। ये तेज़ पत्ता है, चार पाँच फूल लौंग है, एक हरी मिर्च को हम छोटा छोटा कट करके डाल दिए हैं और दो एक इलायची इसमें हम डाल दिए हैं खड़ी। तो ये जब हमारी अच्छे से लाल हो जाए, एक बारीक कट करके हम इसमें प्याज डाल दिए हैं। बाकी सारे प्याज की हम ग्रेवी बना लिए हैं। एक प्याज इसमें हम बारीक कट करके डाल दिए हैं। जब हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें हम पिसे हुए ग्रेवी को डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। तो हल्दी को भी हम तेल में पका लेंगे, इससे कलर भी अच्छा आता है। और दो बड़े चम्मच हम धनिया पाउडर डाल दिए हैं। इन सब मसालों को आप चाहें तो ग्रेवी में मिला करके पकाएं और चाहें तो आप पहले से तेल में डाल करके पका लें। और जो भी हम मसाला इसमें हम देखिए जो प्याज है, हरी धनिया है और सारे मसाले जिसकी हम ग्रेवी बना करके रखे हैं, अब इसे हम तेल में डाल करके चला देंगे। और इसके बाद हम जो टमाटर की प्यूरी बनाए हैं, ये प्यूरी भी हम उसमें डाल देते हैं। और इन्हें हमें कम धीमी आंच पे कम से कम तीन से चार मिनट तक पकाना है, जब तक कि इसमें से तेल अलग ना हो जाए। इसे हम ढक कर के छोड़ दिए हैं और एक बार हम इसे चला कर के देखते हैं प्लेट को ओपन करके। तो अभी हमारी ग्रेवी अच्छे से पकी नहीं है। जब इसमें से तेल साइड से अलग होने लगे तब हमको मटर को डालना है और पानी को भी डालना है। और इसमें हम ऊपर से थोड़ा सा कलर के लिए एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं। इससे इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और कलर भी अच्छा आता है। तो ये देखिए, अब तेल अलग हो गया है ग्रेवी में से, हमारे सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। तो अब इसमें हम मटर के जो दाने हम अलग फ्रेश करके रखे हैं, इसको हम इसी में डाल करके एक मिनट के लिए थोड़ा सा नरम होने तक इसे भी हम चला करके ढक देंगे, ताकि हमारा ये मटर भी हल्का सा इसमें पक जाए। इससे हमारी पनीर भी बिल्कुल स्पंजी और मुलायम रहेगी, मटर के दाने भी अच्छे से पक जाएंगे। और अगर आपके मटर के दाने बिल्कुल मुलायम हैं तो आप उसके साथ में सब कुछ डाल दीजिए। तो हमारे मटर के दाने थोड़ा टाइट थे, इसलिए हम उसको एक मिनट के लिए, ये देखिए हम जो पनीर तेल से निकाले हैं बिल्कुल स्पॉन्जी है और इसको आप उसमें डाल करके जब पकाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं फूटेगा और बहुत अच्छी हमारी ये पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार होगी। तो कलर भी अच्छा से इसमें आ गया है। और अब इसमें हम पानी मिलाएँगे। तो जो हम मसाला रखे थे उसको धो करके थोड़ा सा इसमें डाल दिए हैं और एक लीटर हम पानी डाल दिए हैं इसमें। हमें पनीर को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और न तो बहुत ज़्यादा इसे हमको गाढ़ा करना है। अगर आप और ज़्यादा लुक देना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा मखाना, काजू बादाम डाल दें और मलाई डाल दें। आपके पास खोया हो तो आप खोया इसमें ऐड कर दें, लेकिन मैं बिल्कुल सिंपली आपको बता रही हूँ। तो इस तरीके से हम पानी डाल करके इसे हम बॉयल कर लेते हैं। और कलर के लिए हम थोड़ा सा लाल मिर्च डाल दिए हैं, थोड़ा सा इसमें कलर भी डाल दिए हैं। इसे देखने में अच्छा लगता है। ऊपर से ये जब पक के तैयार होता है। तो इसे हमें तब तक पकाना है जब तक इसके झाग ख़त्म ना हो जाए और ऊपर से तेल आ जाएँगे। थोड़ा सा हमको इसको पका लेना है। इसके बाद हम इसमें ऊपर से पनीर डाल देंगे। पनीर डाल करके हमें बस तीन से चार मिनट तक पकाना है, बहुत ज़्यादा हमको नहीं पकाना है। तो ये देखिए, अच्छे से हमारे पानी बॉयल हो चुके हैं, तेल इसमें से अलग होने लगे हैं। अब हम पनीर को डाल देंगे। तो सारे पनीर को हम डाल करके चला देंगे। ये कितना प्यारा इसमें कलर आ गया है। बस पनीर को हमको तीन से चार मिनट तक इसमें पकाना है ताकि इसके अंदर मसालों, मसाले और नमक ये सब अच्छे से भिन जाए बस। तो अब इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल करके और थाली से कम से कम दो से तीन मिनट के लिए ढक लेंगे और गैस को हम थोड़ा हाई कर देंगे क्योंकि हमारे मसाले और पानी ये सब अच्छे से पक चुके हैं। तो ये देखिए पनीर हमारा बिल्कुल अच्छे से इसमें पक रहा है। एक बार हम इसे चला लेते हैं। तो हमें अच्छे से इसे चला लेना है। बिल्कुल अच्छा एकदम बढ़िया इसमें कलर आया है। बहुत कुछ ताम धाम हमको कुछ नहीं बताए हैं। और पनीर हमारा अच्छे से सीख चुका है मतलब अच्छे से पक गया है, सॉरी। अब इसके ऊपर हम धनिया की पत्ती को काट करके डाल देंगे। और इसे देखिए, अब हम पलटे से चला लेते हैं और बहुत ही बढ़िया हमारा इसमें से खुशबू आ रहा है पनीर से। और हम गैस को बंद कर दिए हैं। ये देखिए कितना टेस्टी, बहुत ही इसे आप चावल रोटी के साथ खाएँगे। मेहमान को भी अगर बनाना है तो आप इस तरीके से सिंपल इसी तरीके से आप मेहमान को बना करके खिलाएँगे, बहुत ही बढ़िया आपका पनीर बन के तैयार होगा। तो लीजिए गर्मा गर्म हमारा पनीर बन के तैयार हो गया है। इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ खाएँ। और पनीर की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और इसे आप अपने परिवार वालों को, अपने बच्चों को ज़रूर बना करके खिलाएँ। इसका टेस्ट आपको कैसा लगा, ये अनुभव आप हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ हम वीडियो एंड करते हैं। धन्यवाद।